राइफल से जो मारा है साफ दिख रहा है, पीछे से जो मारा है पूरा फूट चुका है। कब तक, आखिर कब तक इस बिहार में पुलिस की गुंडागर्दी चलती रहेगी? कब एलसीडी भी ले गया?
जी, बयालीस इंची का एलसीडी लगा हुआ था, जो कि देखिए बोर्ड अभी भी फेंका हुआ है और एलसीडी लेके चला गया।
जिस पुलिस भी मारा गया, हर जगह मारा गया, जहां नहीं मारना था, जहां टच नहीं करना था पुलिस प्रशासन को, उन्होंने वहां टच किया और मारा। अभी हम बेलवारा में मौजूद हैं, जो घनश्यामपुर थाना के अंतर्गत आता है और पुलिस की गुंडागर्दी कहे तो पुलिस वाला चोर घर में रात में घुस जाता है बिना लेडीज कांस्टेबल के और महिलाओं पर वार करता है। और देख सकते हैं सामान किस तरह बिखरा हुआ है। देखिए चेयर टूटा हुआ है, ये चेयर टूटा हुआ है, अब देख सकते हैं ये भी चेयर टूटा हुआ है। और भी अंदर हम दिखाएंगे आपको ले जाकर कि पुलिस वाला जब चोर बनता है तो जनता किस तरह परेशान होती है। और पुलिस वाला घर में घुसकर, देर रात घुसकर राइफल के पीछे से, राइफल के पीछे से किस तरह मारा जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ करीब आके दिखाइए किस तरह पूरा चूर चूर मचा हुआ है, गोदरेज टूटा हुआ है, अलमारी खुला हुआ है। देख सकते हैं यहाँ राइफल से जो मारा है साफ दिख रहा है, पीछे से जो मारा है पूरा फूट चुका है। कब तक, आखिर कब तक इस बिहार में पुलिस की गुंडागर्दी चलती रहेगी? कब तक पुलिस का मनमानी चलती रहेगी? अब देख सकते हैं गोदरेज खुला है। यहाँ के परिवार वाले से बात करेंगे। माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी कि आपकी पुलिस क्या कर रही है, कौन सा काम कर रही है घनश्यामपुर पुलिस। और दरभंगा एसपी से निवेदन है कि इस पुलिस को ठिकाने लगाएं, ऐसे जगह भेजे ताकि गरीब को परेशान न कर सके। अब देख सकते हैं रात में घुसा, रात में कितने बजे आया था?
डेढ़ बजे आया था। डेढ़ बजे।
उसके साथ कोई महिला कांस्टेबल?
एक भी महिला कांस्टेबल नहीं था।
क्या सब किया हुआ आने के बाद?
वो आया और पहले गया था जिस जो, जो आंगना में, वो उस आंगन में गए, उस आंगन में जब नहीं मिला मुजरिम, उसके बाद वह वो आंगन में भी तोड़ फोड़ किया। तोड़ फोड़ करने के बाद हम, मेरे ऊपर भी एफआईआर है, पर हम तो बेल पे आए हुए हैं दस बीस रोज़ पहले, दस रोज़ जेल भी खट के आए हुए हैं।
यानी इस घर का कोई नहीं था?
जी नहीं, इस घर का कोई भी नहीं था।
बताइए, इस घर का कोई नहीं था केस में, फिर भी इस घर में तोड़ फोड़ पिटाई भी किया किसी का?
जी हाँ, मेरे बहन को मारा, मेरे मम्मी को मारी। वो जो है पुलिस गाली गलौज इतना खराब खराब गाली दे रहा था, हम तो डर से भाग गए।
कितने लोग जख्मी?
जख्मी लगभग दस से बारह लोग हॉस्पिटल गए हुए हैं।
यानी इतनी मार मारी गई है इस गरीब परिवार को, दलित परिवार को, कि हॉस्पिटलाइज हो गया है। पुलिस की गुंडागर्दी आखिर इस बिहार में कब तक चलेगी? पुलिस की गुंडागर्दी आपको भी मारा जाए? जी
हाँ बाबू हमरो मारल।
बताइए, इनका एज सत्तर प्लस एज होगा, इनको मारा, उस पुलिस वाले को रहम नहीं आया। एसपी साहब, आप, आप ही को हम बोल रहे हैं, क्योंकि आपकी थाना किस तरह काम कर रही है इस घनश्यामपुर क्षेत्र में, वो आपको नजर आ रहा होगा। आपको भी मारा?
हँ, हमरो मारलकै, मारिके एतऽ खड़ा कए देलकै आ कहलकै कि जे एबै बन्दी बना कऽ एको बेर हुलबी भोंसरी वाली तऽ मारि देबौ गोलीसँ।
गाली भी दिया?
हँ, गाली देलकै।
आखिर पुलिस को किसने सिखा दिया कि गरीब जनता के घर में आप देर रात जाएं और उनको अभद्र भाषा में गाली दे, गंदी गंदी गालियां दे। यानी ये इंसान नहीं है, ये जानवर है, ये दलित है, ये गरीब है, तो ये जानवर हो गए। आप, आपको एक स्टार लग गया तो आप बड़े पदाधिकारी हो गए। जो गरीब को आप परेशान कीजिएगा, हम बगल के घर में भी जाएंगे।
दिखाइए हमें बगल का घर, उस घर में भी आपको अपडेट देंगे कि किस तरह पुलिस वाला गुंडा बन गया और गुंडा के साथ साथ चोर भी बनकर घुस गया और नुकसान कितना क्या आपको दिखाई दे रहा होगा। गरीब परिवार किस तरह रहता है इस बिहार में, इस सुशासन बाबू की सरकार में आपको पता होगा। और पुलिस वाला पुलिस वाला की मनमानी आखिर कब तक चलेगी? अफसरशाही आखिर क्यों नहीं खत्म होता इस बिहार में? जिस पुलिस को देखिए, इस घर में भी तोड़फोड़ हुआ है। जिस पुलिस को आम जनता की रक्षा के लिए बनाया जाता है, वो भक्षक बन जाता है और घर में घुसकर गुंडों की तरह तोड़फोड़ करता है। किस तरह तोड़फोड़ हुआ है? इस घर में भी हुआ है तोड़फोड़। देखिए, फाइन का पूरा जाली निकला हुआ है। इधर देखिए, पूरा बच्चे सब पढ़ाई करते हैं इस रूम में। इस रूम में भी तोड़फोड़ हुआ है। इधर इधर भी देखिए, इधर भी वो चोरी करने आए थे या अपराधी को पकड़ने आए थे। आप देख सकते हैं घर की हालत कितनी बुरी हालत है घर की। जिस पुलिस को रक्षा के लिए बनाया गया, आखिर कब तक गरीब परेशान रहेंगे और क्या सब हुआ था?
और आने के बाद जो है तोड़ फोड़ करने के बाद फिर एक बार चला गया, फिर आया। उसके बाद भी पूरे बगल का जो भी घर था उसके भी मारपीट किया, उसको उस, उस मतलब इतना दूर में जितना भी है सबके साथ मारपीट किया।
यानी पैक मारा, दारू पी का है
हाँ, दारू पी के आया था, हंड्रेड परसेंट दारू पी के आया था। हम बोले तो हमको दो दो चार अथी मारा और फिर हमको भगा दिया। बोला तुम यहाँ से मर्द का यहाँ पर काम नहीं है, पूरे महिला को आज सैंत देंगे।
घनश्यामपुर पुलिस।
जी, घनश्यामपुर पुलिस।
और
जीविका वाला रुपया भी था, पचास बीस हज़ार लगभग था, पचास बीस हज़ार सत्तर हज़ार होगा। और फिर उस अंगना में यानी सोना सब था तीन भरी, वो भी चोरी कर लिया। एक मोटरसाइकिल लेके चला गया। एक रिश्तेदार आए थे मेरे भाई, मौसी का बेटा, उसको भी लेके चले गए। वो बल्कि इस थाने के नहीं आए तब पर भी लेके चले गए। बोलता है कि तुम रात को कहाँ घूम रहा है, लेकिन वो आए थे किसी और काम से। और अध्यक्ष हैं।
तो तो देखिए, यहाँ यहाँ देखिए पेटी पूरा खुला हुआ है, पेटी खुला हुआ है। देखिए किस तरह पेटी बक्सा सब खुला हुआ है, किस तरह तोड़फोड़ हुआ है घर में। हर घर में सामान बिखरा पड़ा है। आखिर कब तक चलेगी गुंडागर्दी इस पुलिस की?
एलसीडी लगा हुआ था, वो खोल के लेके चला गया।
आइए आइए सामने आइए। एलसीडी भी ले गया।
जी, बयालीस इंची का एलसीडी लगा हुआ था, जो कि देखिए बोर्ड अभी भी फेंका हुआ है और एलसीडी लेके चला गया।
जिस पुलिस को जनता की सेवा के लिए लगाया जाता है, वो पुलिस सेवा न करके घर में चोरी करती है, एलसीडी चुरा लेती है और भी सामान को ले जाती है उठा के, कुछ पैसे ले जाती है उठा के, और सब ड्रिंक करके आते हैं। Darbhanga police ड्रिंक करके आती है। हालांकि बिहार में दारू बंद है, लेकिन दारू किस कदर बंद है वो आपको दिख रहा होगा इस सामान, बिखरे सामान को देखकर कि पुलिस की गुंडागर्दी किस हद तक इस बिहार में बढ़ चुकी है।
अभी हम बिरौल हॉस्पिटल पर मौजूद हैं। ये गरीब परिवार जो आपको दिख रहा है, यही बेलवाड़ा गांव के परिवार हैं, जिनके घर में देर रात घुसकर पुलिस एक दो घर में नहीं पूरे मोहल्ला को ही पीट दिया, पूरा लूटपाट, टीवी खोल कर ले गया पुलिस, घनश्यामपुर पुलिस। और यहाँ देख सकते हैं ये अभी हॉस्पिटल आए, कितना देर हुआ?
दस पंद्रह मिनट।
अभी जस्ट आई हैं, अभी तक पर्ची कटा आपका?
जी।
देख सकते हैं इन्हीं सबको मारा गया है। क्या रात में जब पुलिस आई थी तो लेडीज़ कांस्टेबल था उसमें?
जी नहीं नहीं।
कोई लेडीज़ पुलिस नहीं थी। अब ये बताइए कि लेडीज़ पुलिस नहीं होने पर महिला को वो उन्होंने टच किया, मारा। आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ चोट कैसी लगी?
वो जो बंदूक जो है ना उसी से ऐसे करके मारे ना हम भागने की कोशिश किए तो पाँवे पे बैठा दिए।
देख सकते हैं आप, पाँव को दिखा दीजिए थोड़ा करीब लाकर, बस बस ज़्यादा करीब नहीं लाना है। आप देख सकते हैं हर जगह मारा गया। ये गरीब परिवार जाए तो जाए कहाँ, कब तक चलती रहेगी पुलिस की गुंडागर्दी। ये परिवार हॉस्पिटल आया है इलाज कराने के लिए और पुलिस, घनश्यामपुर पुलिस उल्टा ही धमकी देती है कि इन सब पर केस किया जाएगा। दो बजे रात में ड्रिंक करके थाना अध्यक्ष वहां जाते हैं, जाने के बाद मारपीट करते हैं। किस तरह तोड़ फोड़ हुआ है वो तो आपने वीडियो में देखा ही कि घर में घुसकर पुलिस एलईडी खोल लेती है, सोना चांदी निकाल लेती है, मारती है महिला को विदाउट महिला कांस्टेबल के। और क्या सब किया था, गाली भी दिया था,
जी रंडी बोलता था, वेश्या है तुम रंडी है।
गंदी गंदी गालियां भी दिया। देख सकते हैं पुलिस का व्यवहार, जिस पुलिस को जनता की सेवा के लिए लगाया जाता है वो रात देर रात घर में घुसती है और एक घर में नहीं पूरे मोहल्ला को ही पीट देती है, तोड़फोड़ कर देती है घर में घुस के। जी हाँ, हम दरभंगा जिला की बात बता रहे हैं, घनश्यामपुर थाना की बात बता रहे हैं। तो अब इस पर से दरभंगा एसपी क्या करते हैं वो कुछ देर बाद ही पता चल जाएगा कि देख सकते हैं किस तरह मारा गया है, पूरा निशान आपको दिख रहा होगा और जांघ पर भी मारा गया है जिसको हम दिखा नहीं सकते। और शरीर पर आपको रेड निशान, इस सामने से रेड निशान आपको दिख रहा होगा किस तरह इस बच्चे को मारा गया है। और नीचे भी मारा गया, हर जगह मारा गया है। जहाँ नहीं मारना था, जहाँ टच नहीं करना था पुलिस प्रशासन को, उन्होंने वहाँ टच किया और मारा।